तो brilliant Knowledge के यूट्यूब चैनल में मैं एजाज आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो आज की इस वीडियो में हमारे सामने क्या प्रश्न है, आइए सबसे पहले इसको देखते हैं। देखिए प्रश्न है, धर्मों की दृष्टि से, धर्मों की दृष्टि से भारत का क्या महत्व है। यदि हम धर्मों की दृष्टि से देखें भारत में कि किस किस प्रकार के धर्म हैं, इस दृष्टि से भारत का महत्व, इंपॉर्टेंस को बताना है हमें। तो आइए उत्तर में देख लेते हैं। देखिए यहां उत्तर में, तो यहां उत्तर में देखिए, देखिए भारत प्राचीन काल से ही, प्राचीन काल क्या है, प्राचीन मतलब होता है पुराना। तो भारत प्राचीन काल से ही, काल का मतलब जमाना होता है, तो प्राचीन काल से ही, प्राचीन जमाने से ही धार्मिक विकास का केंद्र रहा है। धार्मिक का मतलब होता है धर्म का, और विकास का मतलब होता है तरक्की होना, आगे बढ़ना। तो धार्मिक विकास का केंद्र रहा है, धर्म के विकास का केंद्र रहा है। यानी भारत एक ऐसा केंद्र है, ऐसा जगह है, केंद्र का मतलब यहाँ पे जगह है, जगह है जहाँ विभिन्न धर्मों का विकास हुआ है, विभिन्न धर्मों का यहाँ पे पैदा हुआ है। आगे कह रहा है कि भारत वैदिक धर्म की भूमि है। वैदिक धर्म का मतलब होता है वेद का धर्म, यानी भारत में ही वेद को लिखा गया है, तो वैदिक धर्म की भूमि है। यहाँ बौद्ध धर्म की जन्मभूमि है। यहाँ बौद्ध धर्म की जन्मभूमि है, मतलब बौद्ध धर्म जो है भारत में ही पनपा था। पारसियों के जरथुष्ट्र धर्म की ये शरण स्थली है, यानी पारसियों के जो जरथुष्ट्र धर्म है वो भारत में ही शरण लिया था, भारत में ही निवास कर रहा था, रह रहा था। आज भी यहाँ नित्य नए, नित्य मतलब रोज, प्रतिरोज, हर दिन नए मत मतांतर प्रकट एवं विकसित होते रहते हैं। मत मतांतर का मतलब समझिए, मत का मतलब क्या होता है, अपना जो एक सलाह देते हो उसको मत बोलते हैं। आपके माइंड में जो बात है जिससे आप सहमत करते हो उसे मत बोलते हैं। और यहाँ पे है मत मतांतर, मत प्लस अंतर, अंतर का मतलब होता है डिफरेंस, यानी आपका और किसी और व्यक्ति का, किसी और व्यक्ति का अलग-अलग मत हो सकता है। मत यानी आपका जो मानना है और किसी दूसरे व्यक्ति का जो मानना है वो अलग-अलग हो सकता है, इसी को तो मता-, मतांतर बोलते हैं। तो मतांतर प्रकट एवं विकसित होते रहते हैं हर रोज, कोई दिक्कत नहीं इसमें। इस तरह से भारत धार्मिक क्षेत्र में, धर्म के क्षेत्र में विश्व को आलोकित करने वाला एक महत्वपूर्ण, महत्वपूर्ण देश है। विश्व को आलोकित करता है, आलोकित करना मतलब विश्व को प्रकाशित करता है। प्रकाशित करने का मतलब पूरे विश्व को अंधकार से प्रकाश की ओर लेके जाता है, अज्ञानता से ज्ञान की ओर लेके जाता है। कौन? भारत।
किस दृष्टि से? तो धार्मिक दृष्टि से। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।